नमस्कार, मैं DR Vinu Kumar आपका स्वागत करती हूँ हेल्थ केयर टिप्स प्रोग्राम पे। I am a clean eating lifestyle mentor और मैं यहाँ पे आपका रिलेशनशिप आपके फूड के साथ बनाने आई हूँ। रिमेंबर, जब मेरे साथ बात होती है तो मैं बात खाने की नहीं करती, खुराक की करती हूँ। खुराक का मतलब है how to use food as a medicine. तो खाना ही आपकी सप्लीमेंटेशन कैसे कर सकता है, इसके बारे में हम बात करते हैं। आज मैं बहुत ही क्रूशियल बात आपसे कर रही हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन बी, जो कि आजकल आपने देखा होगा कि बहुत सारे डॉक्टर्स हैं वो इसका टेस्ट भी करवाते हैं और अक्सर ये विटामिन बी कम निकलता है। तो let's say कि अगर इसकी रेंज जो है वो एक सौ साठ से लेके तकरीबन छह सात सौ तक हम मानते हैं कि इसके बीच में कहीं होना चाहिए, लेकिन अगर आपका जो है वो दो सौ के करीब आता है तो आप मानते हैं कि मेरा विटामिन बी लो नहीं है। आपको ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये लो नहीं है, लेकिन ये उतना एफिशिएंटली जो इसका काम है आपकी बॉडी में ये वो भी नहीं कर रहा। तो इसका आपकी बॉडी के अंदर क्या काम है? नंबर वन, ये आपके ब्रेन और नर्वस सिस्टम का बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टम है। तो जब मैं बोलती हूँ कि बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टम है, इसका मतलब कि आपकी बॉडी में आपको नसों की कमज़ोरी होती है, या आपको लगता है आप स्ट्रेस हैंडल नहीं कर सकते, या आपको लगता है कि आपकी बोन्स मसल्स जो हैं वो वीक हो रही हैं, तो वो अगर आपके नर्वस सिस्टम के कारण हो रही हैं तो विटामिन बी ही है जो आपके नर्वस सिस्टम को डायरेक्टली सपोर्ट करता है। आपने सुना होगा न्यूरोबिन के इंजेक्शन जो बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं, वो सारे विटामिन बी रिच ही होते हैं। तो अब अगर हम इसका सेकंड काम लें तो सेकंड काम इसका खून के सेल्स को बनाना है। खून के सेल्स तो आयरन करता है, लेकिन अगर वो आपकी बॉडी खुद ब खुद बनाएगी तो विटामिन बी के बिना वो नहीं बना पाएगी। तो इसका बहुत ही मेजर रोल है आज की डेट में, इसीलिए इसको बहुत ज़्यादा बढ़ावा भी दिया जा रहा है। हम बात करते हैं कि अगर किसी को विटामिन बी लेना है तो वो किस तरह से अपनी डाइट के बीच में विटामिन बी जो है वो इंक्रीज कर सकता है। ये ना बैक्टीरियाज और फंगस होती है जो कि विटामिन बी बनाती है और ये जनरली एनिमल प्रोडक्ट्स में पाई जाती है। लेकिन बहुत सैड बात है कि अगर आप एनिमल प्रोडक्ट सिर्फ इसलिए खाते हो कि उसमें विटामिन बी आता है तो वो और बहुत तरह के टॉक्सिन्स हमारे बॉडी के अंदर दे जाता है। Then what is the use? अगर आप किसी चीज़ को सिर्फ इसलिए खा रहे हो कि ये वाला टेस्ट तो मेरा ठीक आ जाए, लेकिन हाँ इसने मेरी पाचन शक्ति को ख़राब कर दिया या इसने मेरे मेटाबॉलिज्म को स्लो कर दिया, then that there is no idea taking that. तो मैं आपको ये एडवाइस करूंगी कि इसकी बजाय तो अगर आपको सप्लीमेंट खाना पड़ जाए तो आप ज़रूर खाएं, क्योंकि ज़रूरी तो ये बॉडी के लिए है, लेकिन इसका कोई गुड सोर्स आपके लिए एनिमल सोर्सिंग के अलावा नहीं है। प्लांट्स में क्लोरेला नाम का एक जो है वो ज़रूर मिलता है आपको, प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट, जिसके बीच में कि एक्टिव विटामिन बी होता है और ये बहुत अच्छा एब्जॉर्ब भी होता है। तो मार्केट में से अगर आप क्लोरेला स्पेल करके इसको अगर आप लेंगे तो ये मिल जाएगा आपको।
आ, तो मेरी आपको यही सजेशन है कि विटामिन बी के सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं। एक मैं न्यूट्रिशनल यीस्ट इस्तेमाल करती हूँ, इसको खमीरने के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन ये विटामिन बी फोर्टिफाई होता है। तो आप मानिए कि कुछ खुराक के ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो मार्केट में मिलते हैं, उसके बीच में उन्होंने विटामिन बी डाल दिया है, तो उसी तरह से आप इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ अभी तक इसका कोई और बहुत ज़्यादा रिसोर्स नहीं आया है। थोड़ा बहुत मशरूम्स को क्रेडिट दिया जाता है, लेकिन मैं आपको एडवाइस करूँगी वही हरे पत्तेदार सब्जियाँ, क्लोरेला पर्टिकुलरली, नहीं तो न्यूट्रिशनल यीस्ट, ये ब्रैग कंपनी की मिलती है, अमेरिका का प्रोडक्ट है, लेकिन अगर इसके दो चम्मच आप रोज़ अपने सैलड या जूस या अपना कोई भी चीज़ी प्रोडक्ट बनाने के लिए उसके बीच में डालते हैं तो ये बहुत गुड सोर्स है। कुछ सोया मिल्क ऐसे मिल रहे हैं मार्केट में या टोफू जिसके बीच में कि इसको फोर्टिफाई करके डाला जाता है। सो फोर्टिफाई का मतलब है कि उन्होंने उसके बीच में डाल दिया और फिर आप वो खा रहे हो, तो एक्चुअली में उन्होंने भी उसके बीच में घुल के ही दिया है, तो डायरेक्टली भी ले सकते हो, क्यों पैक्ड प्रोडक्ट्स में से लेना। This is my advice. तो जो भी मैं आपको बताती हूँ इसको इम्प्लीमेंट ज़रूर करें। विटामिन बी का टेस्ट करवाएं, देखें कि आपकी रेंज क्या आती है। ये समवेयर बिटवीन फाइव हंड्रेड आएगा तो आपकी बॉडी के अंदर न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज जो विटामिन बी से होती हैं वो नहीं होंगी। इसमें थकावट, cardiovascular diseases, nervous system, depression, laziness, सब कुछ इसमें कवर होता है, तो इसलिए इसकी तरफ खास ध्यान दें। मैं मेरे टिप्स के बारे में अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे पूछें, मैं आने वाले वीडियोस में कवर करूँगी। धन्यवाद।